मेरे को तो ऐसा लग रहा है कि बाजार कुछ और ही पड़ रहा है अंदर। ये खाली भाई देखो, सरकार बदली नहीं है, पीएम बदला नहीं है, उसके बावजूद अगर इतना घट रहा है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं सरकार कहीं इससे ज़्यादा, मार्केट कहीं इससे ज़्यादा सोच रहा है।
मार्केट इससे ज्यादा सोच रहा है।
क्या मार्केट क्या सरकार बदलने की सोच रहा है, पीएम बदलने की सोच रहा है, ये समझ नहीं आ रहा। क्योंकि अगर इतनी तेज़ी से गिरावट है, क्योंकि अभी तक हमने कई सारे इलेक्शन देखे हैं, अगर मैंडेट है ठीक है, आपका 350, 360, 370 नहीं है, लेकिन अभी तक तो ये संकेत है कि जिसमें एनडीए बना सकता है सरकार, करेक्ट।
275 प्लस तो है ही है।
तो उसके बावजूद अगर इतना घट रहा है तो फिर इसका मतलब है कि हम थोड़ी Political Instability की तरफ बढ़ रहे हैं, लग रहा है ऐसा।
हाँ दस साल बाद वापस हो सकता है कोएलिशन गवर्नमेंट आ जाए। पिछले दस साल में तो वन पार्टी मतलब
नहीं,
हाँ।
272 प्लस थी ना। अगर ये ट्रेंड है तो suppose we are going back to coalition
नहीं, इसको तो कोalition गवर्नमेंट वैसे भी माना जाएगा
आप एक एक
माने जाएगा।
अगर।
माना जाएगा, लेकिन आप एक समझो, हम हमेशा से लास्ट दो इलेक्शन में क्या बोल रहे हैं, स्टेट इलेक्शन में कुछ भी हो, सेंटर में एवरीबॉडी नोज मोदी जी को ही देने का है।
हाँ हाँ हाँ, इस बार उल्टा हुआ।
तो हम इलेक्शन किसके लिए वोट किसके लिए दे रहे थे? मोदी जी के लिए।
हाँ, करेक्ट,
हम बीजेपी के लिए वोट नहीं दे रहे थे।
करेक्ट।
अगर वहां पर क्वेश्चन मार्क लगता है तो मार्केट जबर बहुत नर्वस हो जा रहा है।
हाँ
जी मेरा एक व्यू है कि मार्केट को ना अनसर्टेनिटी पसंद नहीं है। ये जो रिएक्शन है ये अनसर्टेनिटी का है। अभी किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा है।
हाँ,
और देखिए पैसा बना है पिछले एक साल में, तो अब जैसे मैं बैठा हूँ, काफ़ी कॉल्स आ रहे हैं, बहुत सारे क्लाइंट्स के बात कर रहा हूँ, व्हाट्सएप कर रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं ये है कि क्या थोड़ा और साइड में हो जाते हैं, रुक जाते हैं क्या। ये वाला जब प्ले, जब ऐसा मूव आता है तो आप एक दिन के मूव को हमें एनालाइज उससे करना कि बाजार क्या सोच रहा है, थोड़ा पैनिक है बस। और वो पैनिक में बाजार,
नहीं, साल में सात आठ दिन ऐसे होते हैं, दस दिन ऐसे होते हैं हाँ। जिसमें आप कोई भी डिसीजन ले गलत ही पड़ेगा।
हाँ
बाय, सेल और होल्ड तीनों ही गलत पड़ते हैं।
हाँ हाँ ये शायद हो ही दिन।
<laughs> ये वैसे ही ये वैसे ही दे रहे
ये so, so it will go into a no action zone.
so अगर अगर आज आज अगर 400 हो जाती सपोज करो, तो जो कैश पे बैठे वो रोते अभी।
हाँ हाँ, वो बात भी सही। नहीं, उसमें क्या होता है, उसमें रोना धोना थोड़ा कम होता है।
Long term trade.
आपका लॉस ऑफ प्रॉफिट हुआ, लॉस ऑफ प्रॉफिट और लॉस में मंत्री जी बड़ा फर्क है। जमीनी हकीकत देखिए आप। <laughs>
देखो जिसने लॉस में प्रॉफिट, जिसको लॉस हुआ ना एक्चुअली उसने पैसा बनाया है।
मैंने भले बनाया हो लेकिन आया हुआ कि चला गया ना। मैंने तो कैलकुलेशन करके रखी थी ना, इसके बेसिस पे ये करूंगा वो करूंगा, वो बना दिए थे ना हवाई किले।
ये करूंगा ये करूंगा वो हवाई के लिए।
हाँ, तो ऐसे आई।